हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी को top 5 best Oppo phone under 20,000 rupees बताऊंगा। और जितने भी फोन बता रहा हूँ दोस्तों, इसमें आपको 5G phone भी देखने को मिल जाएंगे और 4G phone भी देखने को मिल जाएंगे। क्या दोस्तों, इसमें आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलेगा आपको सुपर AMOLED display देखने को मिल जाएगी, 5G gaming processor देखने को मिल जाएगा, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाएगा, 5000 mAh तक की बैटरी देखने को मिल जाएगी विद फास्ट चार्जिंग के साथ में। तो फीचर वाइज दोस्तों सारे फोन आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाएंगे और इन सारे फोन की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से भी जाके परचेस कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि अंडर 50,000 रुपीज में कौन सा बेस्ट ओप्पो का फोन देखने को मिल जाता है, तो उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, आपको यहाँ पे आई बटन में लिंक मिल जाएगी, आप वहां से भी जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और जान लेते हैं कौन से top 5 best Oppo phone है जो आपको अंडर 20,000 रुपीज में देखने को मिल जाते हैं। तो अब बात करते हैं दोस्तों आज की इसमें जो पांचवें नंबर पे ओप्पो का फोन आता है, इसमें आपको AMOLED display देखने को मिल जाता है, जो बैटरी देखने को मिलता है, जो कैमरा देखने को मिलता है, जो प्रोसेसर देखने को मिलता है, ये सारी चीजें भी आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाती है। और ये फोन है OPPO F19s। अब इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको 6.43 इंच की full HD plus AMOLED display देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको Qualcomm Snapdragon का 662 4G processor, Color OS 11.1 based on Android 11 operating system, 4U260 silver CPU, Adreno 610 GPU, 5000 mAh की एक big battery, 33 watt fast charging, 48 megapixel triple rear camera, 16 megapixel selfie। और इसके रियर कैमरे में आपको EIS देखने को मिलता है और इसके रियर और फ्रंट कैमरे से आप 1080p तक 30 FPS की वीडियो शूट कर पाएंगे। इसमें आपको in display fingerprint sensor plus face unlock जैसे सिक्योरिटी सिस्टम मिल जाते हैं। प्राइस की बात करें तो आपको 6GB 128GB storage वाला जो वेरिएंट है आपको 18,988 रुपीज में देखने को मिल जाता है। तो अब बात करते हैं दोस्तों इस स्मार्टफोन के प्रोज एंड कॉन्स की। तो इसमें आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलती है आपको AMOLED display देखने को मिलती है, यहाँ पे डिस्प्ले आपको अच्छी देखने को मिल जाती है। उसी साथ में दोस्तों जो प्रोसेसर देखने को मिलता है वो भी आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों इसमें आपको जो कैमरा देखने को मिलता है आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाता है, चाहे इसके रियर कैमरे की बात करें चाहे फ्रंट कैमरे की। इसके रियर कैमरे में आपको EIS भी देखने को मिल जाता है, लेकिन दोस्तों इसके रियर और फ्रंट कैमरे से आप 1080p तक ही वीडियो शूट कर पाएंगे। उसी साथ में दोस्तों इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों इसमें आपको ना तो डुअल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलता है, ना SD card का स्लॉट देखने को मिलता है, और इसके डिस्प्ले में आपको प्रोटेक्शन भी नहीं देखने को मिलता है और ना ही हाई रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। तो यहाँ पे कुछ ये मेजर कॉन्स देखने को मिल जाते हैं। ओवरऑल दोस्तों इस प्राइस रेंज पे ये भी फोन आपको बढ़िया देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको डिस्प्ले और कैमरा बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। तो अब बात करते हैं दोस्तों आज की इसमें जो चौथे नंबर पे ओप्पो का फोन आता है, इसमें भी आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कैमरा देखने को मिलता है, सब कुछ बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाता है। उसी के साथ में दोस्तों इसमें आपको वाटर रेजिस्टेंट भी देखने को मिल जाता है। और ये फोन है OPPO A96 4G phone. अब इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको 6.59 इंच की फुल HD plus 90 Hz refresh rate वाली IPS display देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको Qualcomm Snapdragon का 680 4G processor, Color OS 11.1 based on Android 11 operating system, 4U265 silver CPU, Adreno 610 GPU, LPDDR4X RAM UFS 2.2 का स्टोरेज, 5000 mAh की एक big battery, 33 watt fast charging और 50 megapixel dual rear camera, 16 megapixel selfie। और इसके रियर और फ्रंट कैमरे से आप 1080p पे 30 FPS की वीडियो शूट कर सकते हैं। और इसमें आपको side mounted fingerprint sensor plus face unlock जैसे सिक्योरिटी सिस्टम मिल जाते हैं।
उसी के साथ में इसमें आपको 3.5 mm audio jack, dedicated SIM slot और IP54 की डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंस भी देखने को मिल जाता है। प्राइस की बात करें तो आपको 8GB 128GB storage वाला जो वेरिएंट है आपको 18,584 रुपीज में देखने को मिल जाता है। तो अब बात करते हैं दोस्तों इस स्मार्टफोन के प्रोज एंड कॉन्स की। इसमें आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलती है आपको फुल HD plus 90 Hz refresh rate वाली IPS display देखने को मिलती है। AMOLED display देखने को नहीं मिलती दोस्तों, लेकिन इसमें आपको हाई रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है। उसी के साथ दोस्तों जो प्रोसेसर देखने को मिलता है वो भी आपको 6 nm structure based processor देखने को मिल जाता है, बैटरी एफिशिएंट प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जिसमें परफॉर्मेंस भी आपको अच्छी देखने को मिल जाती है। और इसी के साथ में दोस्तों इसमें आपको एक बिग बैटरी देखने को मिल जाता है विद फास्ट चार्जिंग के साथ में। इसमें आपको डेडिकेटेड सिम स्लॉट और IP54 की वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंस भी देखने को मिल जाता है। यहाँ पे सारी चीजें अच्छी देखने को मिल जाती हैं, लेकिन इसमें आपको ना तो प्रोटेक्शन देखने को मिलता है इसके डिस्प्ले में, ना ही डुअल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलता है। यहाँ पे कुछ मेजर कॉन्स देखने को मिल जाते हैं। ओवरऑल दोस्तों इस प्राइस रेंज पे भी आपको बहुत ही बढ़िया फोन देखने को मिलता है, जिसमें आपको प्रोसेसर बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाता है। तो बात करते हैं दोस्तों आज के इसमें जो तीसरे नंबर पर ओप्पो का फोन आता है ये आपको एक 5G phone देखने को मिल जाता है। इसमें आपको जो प्रोसेसर देखने को मिलता है बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाता है दोस्तों। उसी साथ में जो डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो बैटरी बैकअप देखने को मिलता है, ये सारी चीजें भी अच्छी देखने को मिल जाती है। और यह है OPPO K10 5G। अब इसके स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं, इसमें आपको 6.56 इंच की HD plus 90 Hz refresh rate वाली IPS display देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको MediaTek Dimensity 810 5G processor, ColorOS 12.1 based on Android 12 operating system, Cortex A55 CPU, Mali G57 MC2 GPU, LPDDR4X RAM, UFS 2.2 का स्टोरेज, 5000 mAh की एक big battery, 33 watt fast charging, 48 megapixel dual rear camera, 8 megapixel selfie और इसके रियर और फ्रंट कैमरे से आप 1080p पे 30 fps तक की वीडियो भी शूट कर सकते हैं। इसमें आपको side mounted fingerprint sensor plus face unlock जैसे सिक्योरिटी सिस्टम मिल जाते हैं। और उसी के साथ में इसमें आपको 3.5 mm audio jack, dual stereo speaker और IPX4 की वाटर रेजिस्टेंस भी देखने को मिल जाता है। प्राइस की बात करें तो आपको 8GB 128GB storage वाला जो वेरिएंट है आपको 18,450 रुपीज में देखने को मिल जाता है। तो बात करते हैं दोस्तों इस स्मार्टफोन के प्रोज एंड कॉन्स की। इसमें आपको जो प्रोसेसर देखने को मिलता है आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाता है। एक 5G processor देखने को मिलता है दोस्तों, जिसमें आप अच्छी खासी गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं दोस्तों। उसी के साथ में दोस्तों इसमें आपको जो कैमरा देखने को मिलता है वो भी आपको ठीक ठाक देखने को मिलता है। या दोस्तों इसका रियर कैमरा आपको अच्छा देखने को मिल जाता है, लेकिन आपको फ्रंट कैमरा जो देखने को मिलता है दोस्तों आपको 8 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। और जो डिस्प्ले देखने को मिलता है दोस्तों आपको HD plus display देखने को मिलता है, फुल HD plus display देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पर डिस्प्ले उतना अच्छा देखने को नहीं मिलता है। ओवरऑल बात करें दोस्तों इस प्राइस रेंज पर अगर आप एक 5G phone लेना चाहते हैं तब आप इसको ले सकते हैं दोस्तों। इसमें आपको उतना अच्छा फीचर देखने को नहीं मिलता है प्रोसेसर को छोड़ के। तो बात करते हैं दोस्तों आज के इसमें फोन आता है ये भी आपको एक 5G phone देखने को मिल जाता है, लेकिन दोस्तों इस आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो कैमरा देखने को मिलता है, जो प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो बैटरी बैकअप देखने को मिलता है, सारी चीजें आपको एकदम टॉप नॉच देखने को मिलती है। और ये है OPPO F21 Pro। अब इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको 6.43 इंच की फुल HD plus 90 Hz refresh rate वाली AMOLED display देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का protection, Qualcomm Snapdragon 680 4G processor, ColorOS 12.1 based on Android 12 operating system, Kryo 265 silver CPU, Adreno 610 GPU, LPDDR4X RAM, UFS 2.2 का स्टोरेज, 4500 mAh की बैटरी, 33 वाट फास्ट चार्जिंग, 64 megapixel triple rear camera, 32 megapixel selfie। इसके रियर और फ्रंट कैमरे में आपको EIS देखने को मिल जाता है और इसके रियर और फ्रंट कैमरे से आप 1080p पे 30 FPS तक की वीडियो भी शूट कर सकते हैं। उसी के साथ में इसमें आपको in display fingerprint sensor plus face unlock जैसे सिक्योरिटी सिस्टम मिल जाते हैं। और इसमें आपको 3.5 mm audio jack, IPX4 की वाटर रेजिस्टेंस और RGB ring light around camera देखने को मिल जाता है। प्राइस की बात करें तो आपको 8GB 128GB storage वाला जो वेरिएंट है आपको 22,999 रुपीज में देखने को मिल जाता है। तो बात करते हैं दोस्तों इस स्मार्टफोन के प्रोज एंड कॉन्स की। इसमें आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कैमरा देखने को मिलता है, जो बैटरी बैकअप देखने को मिलता है, जो फास्ट चार्जिंग देखने को मिलता है, सारी चीजें आपको एकदम टॉप नॉच देखने को मिलती है। इसमें आपको सिर्फ एक ही मेजर कॉन देखने को मिलता है दोस्तों कि ये फोन आपको 4G देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों इस फोन की जो प्राइस है आपको 23,000 रुपीज में देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों अगर आप इसमें ऑफर्स को अप्लाई करेंगे तो आपको 20,000 रुपीज में देखने को मिल जाता है। और अंडर 20,000 रुपीज में दोस्तों इससे बेस्ट फीचर आपको कोई भी फोन में देखने को नहीं मिलेगा ओप्पो का। या दोस्तों बस ये फोन आपको 4G देखने को मिलता है, लेकिन फीचर वाइज बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाता है। तो फाइनली दोस्तों आज के इसमें जो नंबर 1 पे ओप्पो का फोन आता है ये आपको एक 5G phone देखने को मिलता है। इसमें भी आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कैमरा देखने को मिलता है, सारी चीजें आपको एकदम टॉप नॉलेज देखने को मिलती है। और ये फोन है OPPO F19 Pro Plus 5G। अब इसके स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको 6.43 इंच की full HD plus super AMOLED display देखने को मिल जाती है। इसमें आपको कॉर्निंग गोरिल्ला 5 का protection, MediaTek Dimensity 800U 5G processor, Color OS 12 based on Android 12 operating system, Cortex A76 CPU, Mali G57 MC3 GPU, LPDDR4X RAM plus 2.1 का स्टोरेज, 4310 mAh की battery, 50 watt fast charging, 48 megapixel quad camera setup, 16 megapixel selfie। और इसके रियर कैमरे में आपको EIS देखने को मिलता है। और इसके रियर कैमरे से आप 4K video 30 FPS पे और फ्रंट कैमरे से आप 1080p पे 30 FPS की वीडियो शूट कर सकते हैं। उसी के साथ में इसमें आपको in display fingerprint sensor plus face unlock जैसे सिक्योरिटी सिस्टम मिल जाते हैं। इसमें आपको 3.5 mm audio jack, dedicated SIM slot और लाउड स्पीकर जैसे फीचर भी देखने को मिल जाते हैं। प्राइस की बात करें तो आपको 8GB 128GB storage वाला जो वेरिएंट है आपको 19,999 रुपीज में देखने को मिल जाता है। तो बात करते हैं दोस्तों इस स्मार्टफोन के प्रोज एंड कॉन्स की। इसमें भी आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलता है आपको सुपर AMOLED display देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको कॉर्निंग गोरिल्ला 5 का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है। जो प्रोसेसर देखने को मिलता है दोस्तों वो भी आपको एक गेमिंग प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, 5G processor देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस जो देखने को मिलेगी दोस्तों वो भी आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाएगी। जो कैमरा देखने को मिलेगा दोस्तों बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाता है। क्या दोस्तों इसके रियर कैमरे से आप 4K तक की वीडियो शूट कर सकते हैं। फ्रंट कैमरे से हालांकि दोस्तों आप 1080p तक की वीडियो शूट कर पाएंगे, लेकिन फ्रंट कैमरा भी आपको अच्छा देखने को मिल जाता है। उसी के साथ दोस्तों इसमें आपको 50 वाट का फास्ट चार्जिंग देखने को मिलता है। फीचर वाइज दोस्तों ये भी फोन आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों इसमें आपको एक ही मेजर कॉन देखने को मिलता है, ना तो ये आपको अमेज़न पे देखने को मिलेगा ना तो फ्लिपकार्ट पे देखने को मिलेगा। अमेज़न पे देखने को मिलता है दोस्तों आपको 28,000 के अराउंड में देखने को मिल जाता है, लेकिन आप croma.com पे लेंगे दोस्तों, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाके चेक कर सकते हैं। वहाँ पे आपको अंडर 20,000 रुपीज में देखने को मिल जाता है। इसलिए दोस्तों मैंने वहां का लिंक दिया है, अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो आप वहां से भी जाके परचेस कर सकते हैं।
तो दोस्तों ये थे आज के top 5 best Oppo phone under 20,000 rupees. तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट में जरूर बताना, और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और चैनल पर नए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों वीडियो क्लास तक देखने के लिए।